Hello everyone, R O ARO 2023 के PRELIMS को निकालने के लिए एक स्ट्रेटजी इस वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूँ। जो भी सिंसियर कैंडिडेट है जिसको इस बार का RO ARO 2023 का PRELIMS क्लियर करना है, वो ये वीडियो पूरा देखे। वो एक बहुत ही नई चीज़ सीखने वाला है। पहले मैं ये चीज़ बता देता हूँ कि ये पेड माल था, मतलब ये ऐसे फ्री में देने वाला माल नहीं था, क्योंकि लोग उस चीज़ की वैल्यू नहीं करते हैं। तो इसलिए बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको फ्री में तुम कितना भी चीखते रहो, बट बिकॉज तुम उसके पैसे नहीं ले रहे हो तो तुम्हें लोग रिस्पेक्ट नहीं देंगे उस चीज़ के लिए, मतलब वैल्यू नहीं करेंगे उस चीज़ को जो तुम बता रहे हो, जो चीज़ शेयर कर रहे हो। तो इसलिए, लेकिन फिर भी जो ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो you know paid चीज़ें नहीं अवेल कर सकते या उस चीज़ तक नहीं पहुंच सकते, तो कहीं से भी वो रह ना जाएँ और उनके साथ ये ना हो कि अरे फ्री में होता तो हम कर लिए होते, मेहनत तो हम कर सकते थे। तो इसलिए मेरी तरफ से आपको मालूम है मैं हर चीज़ इस तरह से बताता हूँ ओपनली, सारी चीज़ें, आपके सारे डाउट, सारी चीज़ें क्लियर कर देता हूँ, सो दैट कभी भी ये ना हो कि यार ये बैरियर आ रहा है फ्री और पेड वाला। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप यहाँ से बहुत नई चीज़ सीख के जाओगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि ये चीज़ ये यूनिक है, आपको कहीं नहीं मिलेगा, और इसको आप सिर्फ मेरे बताने के बाद, ये वीडियो देखने के बाद, ये वीडियो एक वीडियो में हो सकता है समझ में ना आए और एक दिन में समझ में नहीं आएगा, लेकिन ये जो स्ट्रेटजी है हंड्रेड परसेंट काम करती है। हर पेपर में पाँच छः पाँच से छः क्वेश्चन हर बार सही कर सकते हो अगर इस चीज़ को प्रैक्टिस कर लोगे। ये स्किल है और एक दो दिन में डेवलप नहीं होगा ये, इसमें घंटों लगते हैं, मेहनत लगती है। तो धीरे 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 जब इस चीज़ को तैयार करोगे, पढ़ोगे, इस तरह से अपना दिमाग लगाओगे, तो आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी एंड ये आपको एग्जाम निकालने में बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो इसमें मैं ऑड वन स्ट्रेटजी आपको बता देता हूँ। मैंने ऑलरेडी कुछ कुछ वीडियोस में बताया हुआ है, लेकिन काफ़ी लोगों को एक डाउट आ रहा था, तो मैंने कहा था ठीक है मैं इसको सेपरेट एक वीडियो में बता दूंगा। तो अब मैं यहाँ पे आपको वो पूरा समझाने वाला हूँ। अब ये RO ARO 2021 का PRELIMS का पेपर है, इसको ध्यान से देखो, बहुत काम की चीज़ें सिखाने वाला हूँ, बाकी आपकी इच्छा है। इसमें देखो क्वेश्चन है कि राज्य विधानसभा की जो बैठक है, राज्य विधानमंडल की जो बैठक है, उसको आयोजित करने के लिए कोरम या गणिपूर्ति क्या होता है। ऑप्शंस देखो पहले इसमें। अब इसमें जो आपको पहला ऑप्शन देखने को मिलता है वो देखो, पहला देखो, चौथा देखो और दूसरा और तीसरा देखो। अब देखो अगर ये क्वेश्चन आपको नॉलेज से आता है, बिल्कुल एकदम क्लियर कट आता है कि इसमें क्या होगा, कितना कोरम होता है, तो ठीक है भाई आंसर मारो, आगे बढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। But if you don't know exactly क्या आंसर होगा इसका, क्या नहीं होगा, तो इसमें जो तीसरा बी, बी और सी ऑप्शन है, दूसरा तीसरा, इनको हटा दो, इनको हटा दो, ठीक है। जो पहला और चौथा ऑप्शन है उनको देखो। पहले में क्या है कि तीस सदस्य यानी कि तीस मेंबर या फिर कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी कम हो, और जो चौथा ऑप्शन है दस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। जब भी कभी इस तरीके के ऑप्शन आया करें थोड़ा सा अवेयर हो जाया करो, chances are very very high कि इन दोनों में से आंसर हो सकता है। देखो ये सब चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ इनको मिक्सचर करना सीखो कि ये तरीका है तो ये लगा सकते हैं, यहाँ से ये होता है तो ये हो सकता है, और ये सब तुक्का नहीं है। देखो मैं तुक्केबाजी वाली चीज़ें नहीं बताता कि तुक्का मार लो, नहीं नहीं, इंटेलिजेंट गैसिंग बता रहा हूँ, एलिमिनेट करना सिखा रहा हूँ, ऑड वन स्ट्रेटजी कैसे काम करती है वो सिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, तो उसको उसी तरह से लेना। अब इसमें जो बी और सी ऑप्शन है इनको पहले हटा दो। पहले जो पहला और चौथा ऑप्शन है वो थोड़े सिमिलर से लग रहे हैं कि उसमें तीस सदस्य दिया है, यहाँ पर दस सदस्य दिया है, उसमें दिया है कि कुल सदस्यता का दसवां भाग, उसमें दिया है कुल सदस्यता का जो भी कम हो जो भी ज़्यादा हो। तो आपको पहले इन दोनों ऑप्शन को देखना है। उन दोनों ऑप्शन में अगर आपने थोड़ा ये दो ऑप्शन तो कट ही गए, अब आप पहले और चौथे में आ गए हो तो 50% प्रोबेबिलिटी तो आपकी आंसर को निकालने की हो ही गई है, दोनों में से कोई भी मारोगे तुक्का आपका 50% चांस है। बट इफ यू डोंट, अगर आपको थोड़ा बहुत भी मालूम है, थोड़ा बहुत भी अगर आपको आइडिया है कि इनमें से कौन सा होगा, तो बस यहाँ से आप पूरा पूरा आंसर सही कर सकते हो। लेकिन अगर नहीं मालूम है तो फिर इन दो ऑप्शन में एक पर टिक करोगे तो 50% चांस है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप कर सकते थे, एटलीस्ट दो ऑप्शन आप हटा सकते थे। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको चारों ऑप्शन में डाउट होगा तो फिर उनके लिए क्वेश्चन टफ है, लेकिन अगर दो आप ऑप्शन हटा ले जाते हो तो पहले और चौथे में आपके लिए स्टिल एक ऑप्शन बनता है कि आपका क्वेश्चन सही हो सकता है। इसके बाद में अगर बात करूँ मैं तो एक क्वेश्चन और था, ट्वेंटी सेवेंथ नंबर पे था, उसको ध्यान से देखो, ठीक है। ये वाला जो ऊपर क्वेश्चन है इसको ध्यान से देखो। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन इसमें पढ़ो, तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण है, यानी कि किसकी प्रेजेंस की वजह से तुलसी का जो प्लांट है उसकी मेडिसिनल वैल्यू होती है। अब it is very easy question, ठीक है, पता होना चाहिए, बहुत बेसिक है, कुछ ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बायोलॉजी की चीज़ हो, और इस टाइप की चीज़ें रिपीटेडली पूछते आ रहा है आयोग, तो आपको पता होना चाहिए। लेकिन चलो फिर भी नहीं मालूम है तो उसमें एक थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हो, इस तरह से कभी कभी चीज़ें इस टाइप की काम करती हैं, आयोग के पेपर में काम करती हैं, इसलिए बता रहा हूँ, माइंड में रखना जब पेपर सॉल्व करना, उस पर रिजिड मत होना, मतलब ये मत सोच के जाना कि रे ऐसा होगा तो ऐसा हो ही जाएगा, लेकिन हाँ दिमाग में रखना। जैसे चारों ऑप्शन है उसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी कोई आइडिया नहीं है, तो उसमें जो सबसे लंबा वाला ऑप्शन है ना उसको एक बार ध्यान से पढ़ना, और अगर तुक्का लगाना ही है, अगर ऑप्शन लेना ही है कि मैं लगाऊंगा या लगाऊंगी ही, मुझे अटैम्प्ट लेना ही लेना है, पर मेरे मेरे क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं इतने ज़्यादा, तो फिर जो लंबा वाला ऑप्शन है उसको लगाना। और ये चीज़ कई चीज़ों में काम करती है, कई क्वेश्चंस में कई जगह काम कर चुकी है, तो इट वर्क्स। लेकिन पूरा ब्लाइंडली मत इस पर फॉलो करना, पहले नॉलेज पे जाना और थोड़ा थोड़ा उसमें दिमाग लगाना कि अच्छा जो लंबा वाला ऑप्शन है, जैसे फिनॉल ऑफ फ्लेवोनाइड्स है, इसमें सबसे लंबा वाला ऑप्शन है, तो उसमें थोड़ा सा देख लो कि यार क्या हो सकता है ये। अब ऐसा नहीं है कि लंबा ऑप्शन देखा और बस टिक मार दिया, नहीं, थोड़ा सा देख लो कि वो लॉजिकल सेंसिबल भी होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा आपको जैसे अगर गेस लग रहा है कि यार ये दो ऑप्शन है, जैसे कि आपको मान लो पहला और तीसरे में ऑप्शन होता, डाउट होता, तो उसमें जो लंबा वाला है उस पर जनरली जाओ, जनरली सही होता है जनरली, ठीक है। तो ये एक हैक टाइप है, इसको देख सकते हो अपने हिसाब से। उसके बाद मैं बात करूँ तो ध्यान से देखो, जो बत्तीसवां क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत आने वाला यात्री यानी कि ट्रैवलर था वो पोर्टुगल का नहीं था, यानी कि जो पुर्तगाल देश है उसका नहीं था। अब इसमें पीटर मुंडी ऑब्वियसली नहीं था, जो बाकी के तीन हैं वो था। अब अगर आपको सिर्फ और सिर्फ पोर्टुगल के ट्रैवलर्स मालूम हैं या कुछ कुछ मेन मेन ट्रैवलर्स मालूम हैं, जो कि मैंने पहले ही बता रखा है, मेरी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की पीडीएफ है उसमें जाओगे you will already get it. तो मैंने बता रखा है कि कुछ कुछ जो ट्रैवलर्स हैं वो इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में पढ़ लो, जैसे रॉल्फ फिंच है अकबर के टाइम का, उसको पढ़ लो, या फिर जो किंग वो है इंग्लिश खान जहांगीर वाला, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लो। तो इस टाइप से कुछ कुछ जो मेन ट्रैवलर्स हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। जैसे यार फाहियान है, फाहियान हो गया, विनसांग हो गया, इत्सिंग हो गया, या जो अल मसूदी है, ये ट्रैवलर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक सुलेमान था, वो भी इंपॉर्टेंट था। इब्ने बतूता वाला जो था, यानी कि जो इब्ने बतूता के साथ में आया था, तो वो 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 बहुत इंपॉर्टेंट था।
इब्न बतूता, रेहला याद होगा आपको, तो वो सब बहुत इंपॉर्टेंट थे, वो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम का है। तो आपको इसमें केवल पोर्टुगल के अगर पता होते तो सिंपली यहाँ से आप आंसर निकाल ले जाते, क्योंकि जो दुआर्ट बारबोसा है एंड जो डोमिंगो पायस है एंड जो नुनीज है वो तीनों पोर्टुगल के हैं, बट पीटर मुंडी नहीं है। Peter Mundy I think he belongs to Italy. So इस तरह से अगर आपको सिर्फ और सिर्फ पता है कि हाँ एक कंट्री के भी ढंग से मालूम है, तो उससे भी आप आंसर निकाल सकते हो। कभी-कभी तीन ऑप्शन में बहुत ही ईजिली इस तरह से चीज़ें दी होती हैं। उसके बाद में जो पैंतीसवां ऑप्शन है उसको देखो, ये क्वेश्चन टफ था, बहुत टफ क्वेश्चन था। इसमें इन्होंने ये पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन से ऐसे राजा या राजाओं थे जिनको जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना गया। अब इसमें देखो, ये वैसे क्वेश्चन आपको कहीं किसी सोर्स में नहीं मिलेगा। अगर आप ये सोचो कि ऐसे किसी सोर्स में हम इसको पा लें या उससे लेकर के रट लें पढ़ लें, नहीं मिलेगा। ये क्वेश्चन बनाया ही टफ है, ये छोड़ने वाला क्वेश्चन था। अगर आपने बाकी क्वेश्चन कर रखे हैं अटेम्प्ट अटेम्प्ट तो इसको छोड़ दो, ज़्यादा बेटर है। हर कोई ये नहीं कर पाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना ही करना है तो जिसने थोड़ा बहुत पढ़ रखा होगा, जिसको नॉलेज होगी, उस नॉलेज को इंटरकनेक्ट कैसे करते हैं, उस नॉलेज को इंटरलिंक कैसे करते हैं विद अदर थिंग्स, और आंसर कैसे निकालते हैं, वो मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा। इसमें करना क्या था कि देखो, इसमें उन्होंने ये पूछा है कि यार किन राजा राजाओं को जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना गया। अब इसमें जो ऑप्शन था वो था कि दूसरा और चौथा, यानी कि जो गोपाल और जो नंदीवर्मन पल्लव मल्ल हैं, इनको जनता के द्वारा डायरेक्टली चुना गया। अब अगर आपको नॉलेज है तो उसमें आप ये दिमाग लगा सकते हो कि भाई जो हर्षवर्धन है और जो यशोवर्मन है, यानी कि जो पहला और तीसरा, ये लोग लड़ाई करके जीतते थे। हर्षवर्धन के युद्ध ही चलते रहते थे, कभी किसी से मारकाट कर रहा है, कहीं कुछ कर रहा है, तो वो छीनता था चीज़ें। तो उसको बेसिकली आप कह सकते हो कि वो खुद मालिक था, ओनर था, जनता के द्वारा उसको ऐसे नहीं पसंद किया जा रहा था, उसको प्रत्यक्ष रूप से चुना जा रहा था, डायरेक्टली इलेक्ट किया जा रहा था। वो खुद सारी चीज़ें, जैसे आपने चाहा कि मैं ये यहाँ पर कब्जा कर लूँ और मैं बन जाऊँ राजा, एंड आप गए, आपने उसको जीता एंड आपने जो थ्रोन है उस पर कब्जा कर लिया। तो हर्षवर्धन का सीन वैसा था, यशोवर्मन का सीन वैसा था। एंड इसमें भी एक और चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो पढ़ी जाती हैं, एग्जामिनर भी आपसे वही जानना चाहता है। तो इसमें दूसरी चीज़ ये थी कि जैसे हर्षवर्धन है या यशोवर्मन है, इनके बारे में आयोग पूछता आया है, इनके बारे में आपको पढ़ा होना चाहिए, पढ़ के जाना चाहिए। दो दो चार चार चीज़ें पता हो कि भाई हर्षवर्धन के किससे बैटल हुए थे, हर्षवर्धन कहाँ का था बेसिकली, उसकी कैपिटल पहले क्या थी, बाद में क्या हुई, उसके मेन मेन जो तीन चार काम है उनके बारे में पता होना चाहिए। तो अगर आपको हर्षवर्धन के बारे में मालूम होगा तो आप आंसर निकाले जाओगे कि अच्छा ठीक है, हर्षवर्धन को नहीं चुना गया था जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से, तो इस तरह से भी आंसर निकाल सकते हो। लेकिन ये तभी आएगा आंसर जब आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है। अगर आपने सिर्फ वन लाइनर फैक्ट रटे हैं और आप सिर्फ और सिर्फ ल्यूसेंट और घटना चक्र रट के गए हो तो हो सकता है कि आंसर आपसे वहाँ निकले ना निकले, क्योंकि आप उस नॉलेज को इंप्लीमेंट नहीं कर पाओगे। तो वो जब आपका बेस क्लियर होगा ना, तब आप इतनी चीज़ सोच पाओगे कि अच्छा ठीक है, हर्षवर्धन का इस तरह से चल रहा था और हर्षवर्धन के बारे में मुझे ये ये चीज़ मालूम है, तो इसके अलावा जो ऑप्शन हैं वो हो सकते हैं। और जो ऑप्शन थे ना वो भी उसी तरह से सेट किए गए थे, ठीक है। तो ये चीज़ थी। इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको ध्यान से देखो, जो उनतालीसवां क्वेश्चन है, इसमें सिंपली ऑड वन आउट उन्होंने खुद ही पूछा था, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी, आसानी से आप आंसर निकाल ले जाओगे। जो टोक्यो दिया हुआ है, जापान टोक्यो, लंदन दिया हुआ है, देन आपको न्यूयॉर्क दिया हुआ है, बीजिंग है, तो बीजिंग चीन की है, है ना। और अब इसमें न्यूयॉर्क आंसर होगा, क्यों? क्योंकि वॉशिंगटन डीसी है यार यूएसए की, है ना, तो न्यूयॉर्क नहीं है। इसके बाद में अगर आप देखोगे ध्यान से आपको देखने को मिलेगा चालीसवें क्वेश्चन में क्या दिया है, दस दिनों से अधिक दिन उपवास करने पर लीवर पर क्या इफेक्ट पड़ता है। अब इसमें एक पहला ऑप्शन है कि ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है, दूसरा है ग्लूकोज का स्तर अधिक हो जाता है, फिर है ट्राइग्लिसराइड घटने लगता है, फिर है ट्राइग्लिसराइड बढ़ने लगता है। अब पहली बात ये समझो कि जब भी कभी ग्लूकोज का स्तर कम होगा, मतलब जब आप फास्टिंग करोगे तो लिवर पर क्या असर पड़ेगा ये पूछा है उन्होंने, तो ग्लूकोज बढ़ेगा थोड़ी ना, मतलब ये तो मोस्ट बेसिक चीज़ है। डायबिटीज़ आजकल के ज़माने में सौ में से नाइन्टी परसेंट लोगों को, मतलब आप ऐसे रैंडमली अपने मोहल्ले में देख लो, सौ में नब्बे लोगों को डायबिटीज़ होती है। सो इतना बेसिक फैक्ट हर किसी को पता होता है कि भाई अगर फास्टिंग करोगे आप, इतना बोलते हैं फास्टिंग करो फास्टिंग करो, तो ग्लूकोज का स्तर बढ़ेगा नहीं, तो ये वाला तो पहले ही काट दो। जो ट्राइग्लिसराइड है वो भी नहीं बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड भी आप कह सकते हो कि बैड फैट होता है, तो ट्राइग्लिसराइड भी थोड़ा बायो की नॉलेज की जरूरत नहीं है, बेसिक नॉलेज जो होती है हेल्थ फिटनेस से रिलेटेड वो भी अगर है तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि हाँ भाई कोलेस्ट्रॉल क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल से हार्ट के लिए कितना नुकसान है। सो इस टाइप से आपको पता है कि भाई ट्राइग्लिसराइड भी नहीं बढ़ेगा, तो होंगी वही चीज़ें जो घटेंगी। मतलब अगर आप खाना नहीं खाओगे दस दिन या आप बिल्कुल कोई भी शुगर वुगर नहीं लोगे तो बढ़ेगी तो नहीं चीज़, घटेगी ये तो श्योर है। अब या तो ट्राइग्लिसराइड घट सकता है या फिर ग्लूकोज घट सकता है। अब पहले और तीसरे ऑप्शन में आप आ जाते, अब यहाँ पे आने के बाद अगर आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं है, बिल्कुल आप you know नहीं आइडिया आपको कि क्या कम होगा या कंफ्यूजन हो रहा है, तो आप इसमें से कोई ना कोई एक ऑप्शन टिक करोगे, पचास परसेंट तब भी चांस है कि आपका सही हो जाएगा। लेकिन जो थोड़ा भी यहाँ पर स्मार्ट कैंडिडेट होगा वो जानेगा कि यार पहले ग्लूकोज कम होता है, पहले ग्लूकोज कम होता है, सबसे मोस्ट बेसिक चीज़ जो है वो यही है कि पहले ग्लूकोज कम होता है। तो इस तरह से आंसर निकाल सकते हो। अब इसमें जो आपकी प्रायर नॉलेज है, जो बेसिक नॉलेज है, ये कहीं किताब की बात नहीं है, किताब में तो ठीक है चलो लूसेंट में या जो बेसिक घटना चक्र है उसमें ये सब चीज़ें मिलेंगी, बट अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तब भी ये सब क्वेश्चन ऐसे हैं जो वहाँ पर जब Exam में आ रहे हैं तो आपका ये स्किल होना चाहिए कि आप ये दिमाग लगा पाओ। और Exam से Exam के दो दिन पहले ये सब चीज़ें देख के जाओगे तो नहीं कर पाओगे, समझो बात को। ये मैं वीडियो आज बना रहा हूँ तो ये आपका धर्म बनता है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई अगर लग रहा है काम का वीडियो तो उसको समझो, एक बार दो बार तीन बार देखो, जो चीज़ काम की लगे उनको नोट डाउन कर लिया करो। जो सिंसियर कैंडिडेट होता है वो नोट डाउन कर लेता है कि हाँ भाई ये चीज़ भाई ने बताई थी तो लाओ इसको मैं देख लूँ, ये एक चीज़ काम करती है कि नहीं, और उसको इंप्लीमेंट करो भाई, प्रैक्टिस करो, करके देखो ना। अगर समझ में आए फिर पूछो कि सर उसमें ऐसा था, भैया उसमें ऐसा था, क्या ये ऐसा हो सकता है। बहुत सारे सिंसियर कैंडिडेट्स हैं यार, वो पूछते हैं मुझसे, मैं बताता हूँ उन्हें। तो यही गेम है पूरा यार, ऐसा नहीं है कि कुछ भी पका पकाया हलवा टाइप मिल जाएगा। मार्केट में आपका यही सीन बना दिया गया है कि भाई पका पकाया हमसे ले लो और हो जाएगा, ऐसे नहीं होता यार। मीठे सपने बेचना बहुत आसान है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, इसके आगे चलता हूँ, फोर्टी थ्री क्वेश्चन में दिखा देता हूँ। फोर्टी थ्री क्वेश्चन जो है उसको ध्यान से देखो। फोर्टी थ्री क्वेश्चन में ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्या है कि उन्होंने ये पूछा है कि जो रिजर्व बैंक के गवर्नर थे उनकी क्रोनोलॉजी लगानी थी। यार देखो आरबीआई के जो गवर्नर है वो एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको मालूम है। मैंने भी जो अपनी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की पीडीएफ दी है उसमें सब दे रखा है, जो गंभीर अभ्यर्थी है वो पहले ही उस चीज़ को पढ़ रखा है। अब आरबीआई के गवर्नर जब पूछता है तो उसमें क्रोनोलॉजी पता होनी चाहिए। अब उसमें भी यहाँ पर जो देखने वाली बात है वो ये है कि इसमें जो चार नाम दिए हैं, जैसे एक सी रंगराजन दिया हुआ है, एक आपको आई जी पटेल दिया हुआ है, एक आपको सुब्बा राव दिया, एक आपको मनमोहन सिंह दिया है। मनमोहन सिंह तो बाद में जाके प्राइम मिनिस्टर भी बने थे, तो वो तो बहुत कॉमन है, मतलब मनमोहन सिंह जी के बारे में तो आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपके देश के भाई प्रधानमंत्री रह चुके हैं वो। तो मनमोहन सिंह के बारे में आपको आइडिया है कि वो किस टाइम पे आरबीआई के गवर्नर थे।
रंगराजन बहुत इंपॉर्टेंट है, रंगराजन कमेटी भी थी, रंगराजन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको मनमोहन, तो ऐसा है कि सबको मालूम होगा, मनमोहन सिंह से सब लोग लगा ले जाएंगे, लेकिन मनमोहन सिंह अगर सिर्फ आपको मालूम है कि वो किस टाइम पे हुआ करते थे, उससे आंसर नहीं निकलेगा, क्योंकि उसके बाद भी ऑप्शंस हैं। तो आपको कम से कम रंगराजन और मनमोहन मालूम हो तो आप दो ऑप्शन पे आराम से आ जाओगे। जैसे आपको ये पता है कि पहले मनमोहन थे और मनमोहन के बाद में रंगराजन थे, तो आप फोर के बाद वन लगाओगे, फोर के बाद वन, तो फोर के बाद कितने ऑप्शन में वन है, पहले वाले में है, उसके बाद में आप देखोगे दूसरे वाले में है, फिर आप देखोगे तीसरे वाले में है। तो जो चौथा वाला ऑप्शन है वो तो आपने पहले ही हटा दिया। फिर आप आ गए इन तीन ऑप्शन पे। अब जब आपने ये देख लिया कि भाई मनमोहन सिंह 1991 1992 के आसपास थे, मान लो आपको ऐसे ही याद है, रैंडम याद है कि भाई इक्यानवे बानवे के टाइम टाइम पर थे, बहुत एग्जैक्ट तो मुझे याद नहीं है, तो आपने मनमोहन को पहले लगाया। उसके बाद में आपको ये पता है कि हाँ रंगराजन बारह तेरह के आसपास थे या इसी टाइम पे थे, कुछ ऐसे करके आपने एक गैस लगाया, तो आपने मनमोहन के बाद में रंगराजन को फिट कर लिया। अब उसके बाद में आपको भले ही सुब्बा राव के बारे में ना मालूम हो, लेकिन अगर आपको आईजी पटेल के बारे में मालूम है तो आपका एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। और अगर आपको एग्जैक्ट नहीं भी पता है कि आईजी पटेल या सुब्बा राव में पहले कौन था, तो भी आप तीन ऑप्शंस में से एक पर किसी पे भी लगाओगे तुक्का, टिक मारोगे तो आपके तैंतीस परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट सही होने के चांसेस तो रहेंगे। और चांसेस आर वेरी हाई कि हो सकता है आपको थोड़ा बहुत आपका दिमाग काम कर जाए, आप आईजी पटेल और सुब्बा राव में से सही टिक कर दो तो बस उससे तुरंत आंसर आ गया आपका। लेकिन एक ऑप्शन हटाना भी बड़ी बात है, अगर आपने एक ऑप्शन हटा लिया तो कम से कम तीन में आप खेल रहे हो, और तीन में भी आपको बिकॉज दो ऑप्शन मालूम थे तो उस वजह से आप जनरली होता क्या है कि आप सही आंसर पुट करते हो। और ये चीज़ आप करके देख लो, मतलब कोई भी इंसान अगर इतना दिमाग लगा लेगा तो वो आंसर सही ही करेगा। आप अपने खुद के पेपर में देख लो, अगर आपने किसी क्वेश्चन में इस तरह से डील किया होगा, लगाया होगा, तो आपका वो आंसर सही हुआ होगा। जनरली अगर दस अटैम्प्ट किए हैं, दस में से छः सात सही होते हैं। और इन्हीं सबसे क्या होता है ना कि आप कट ऑफ के ऊपर आ जाते हो। तो ये क्वेश्चन छोड़ने वाले नहीं होते हैं। आई होप कि आपको इससे कुछ कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी। अब उसके बाद में देखो ये जो क्वेश्चन है ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ये इस टाइप के क्वेश्चन RO ARO 2023 में PRELIMS में आएंगे, मैं पहले बता दे रहा हूँ आएंगे। इस तरीके के रैंडम फैक्ट्स आते हैं और वो इसीलिए होते हैं कि पेपर को टफ बनाया जा सके। आपने सुना होगा ना, बहुत सारे लोग बताते हैं कि यूपीपीसीएस के PRELIMS से भी पेपर टफ होता है, वो इसीलिए टफ होता है बिकॉज इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। अब इसमें उन्होंने देखो ये कोट दी गई है कि जा जिन जन, जा दिन जन्म भयो का धरती धसी अढ़ाई हाथ। अढ़ाई का मतलब क्या होता है, अढ़ाई कहते हैं ढाई को, ठीक है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई बोलते हैं ढाई को। अब यहाँ पे जो कोट है, अब ऑप्शन इसमें चार दिए गए हैं, विद्याधर, माहिल, आला, परमार्दी। आला और विद्याधर थोड़ा सा ऐसे ऑप्शन है जो इनके बारे में दो दो तीन तीन चार चार फैक्ट पता होने चाहिए, बाकी कोई इतने इंपॉर्टेंट नहीं है नाम जैसे माहिल और परमार्दी कि इनके बारे में बहुत ज़्यादा पता हो। हल्का फुल्का किसी ने कोई रचना वचना किया है या कोई ब्रेवरी का काम किया है तो देख लिया, लेकिन पहला विद्याधर और तीसरा आला ये एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है। फिर भी क्वेश्चन जो पूछा है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आंसर समझ में नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए। अब इसमें सिंपली क्वेश्चन पढ़ो, एक इंसान होगा छोड़ देगा, नहीं आता है छोड़ दो, दिमाग नहीं लग रहा है तो छोड़ दो, ऐसा क्वेश्चन छोड़ने वाला होता है, रैंडम गैस इसमें नहीं कर सकते। लेकिन इसमें जो थोड़ा सा भी दिमागदार इंसान है, सिंसियर है, जिसको लग रहा है कि नहीं यार क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करके देखते हैं, देखते हैं भाई क्या होगा, ज़्यादा ज़्यादा गलत होगा लेकिन क्या पता सही भी हो जाए, इस तरीके का अगर माइंडसेट है तो आप इसमें क्या करोगे, रिस्क लोगे। रिस्क कैसे लोगे, उसका तरीका है, तुक्का नहीं लगाना है कि ए बी सी डी में से चार ए मारे थे उसके बाद में बी मार दें, ओ एम आर में देख लेते हैं चार गोले किसके, ना ना, ये बेवकूफ़ी होती है।
समझो यहाँ पे अब आपको इसमें ये देखना है कि यार कोर्ट में क्या कह क्या रहा है, मीनिंग क्या है उसका। जा दिन जन्म भयो धरती धसी अढ़ाई हाथ, नहीं आती आपको संस्कृत, नहीं आती आपको ब्रज भाषा या अवधी भाषा की हिंदी, फिर भी इतना तो बेसिक समझ में आ रहा है ना कि जा दिन जन्म भयो, भयो यानी कि उत्पन्न होना। तो जब भी कभी किसी का जन्म हुआ, उत्पन्न हुआ, बर्थडे हुई उसकी, तो धरती धसी, धरती धसी अढ़ाई हाथ, यानी कि ढाई हाथ धरती धस गई। तो इससे आप थोड़ा थोड़ा एक गेस कर सकते थे कि भाई कोई बहुत लंबा चौड़ा कोई ऐसी व्यक्ति रहा होगा, बहुत ताकतवर इंसान रहा होगा कि जब वो पैदा हुआ या उसकी ख्याति इतनी ज़्यादा थी, मतलब एक्सएजरेट किया गया है, अतिशयोक्ति अलंकार है यहाँ पे कि भाई किसी की बढ़ाई कर रहे हैं इतना ज़्यादा कि जब वो इंसान पैदा हुआ था तभी वो इतना भयंकर हैवी इंसान था कि जब वो पैदा हुआ तो धरती ढाई हाथ धंस गई। तो ऐसा कई बार जो है अतिशयोक्ति अलंकार यूज़ करते हैं, अतिशयोक्ति की बात करते हैं किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो बहुत ताकतवर या किसी ने कुछ बहुत ब्रेवरी का काम किया होता है, बहादुरी का। तो जो आल्हा उदल है आपको पता होगा, सेनापति थे वो, बहुत ब्रेव माने जाते हैं, तो उनके बारे में यही आल्हा के बारे में बात की गई थी। एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक भी इनका आल्हा ही है और मोस्ट इंपॉर्टेंट ही पूछता है आपसे। वो माहिल के बारे में पूछ के क्या ही कर लेगा, माहिल ने क्या ही ऐसा सिग्निफिकेंट काम किया है। तो वो जब इस तरीके की चीज़ें पूछता है तो वो बेसिक चीज़ जानना चाहता है कि भाई आप आल्हा के बारे में जानते हो कि नहीं जानते हो, स्किल समझ रहे हो क्या है, क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है एग्जामिनर का माइंडसेट समझो, वो नहीं समझोगे तो सौ पन्ने रटोगे, सौ में से एक भी नहीं आएगा, ये हो जाएगा। अगर एग्जामिनर का माइंडसेट समझ गया तो बीस पन्ने भी पढ़ोगे उसमें से भी दस क्वेश्चन आ जाएंगे। समझ रहे हो क्या कह रहा हूँ? अब आगे चलो, ठीक है, आगे दिखाता हूँ। अब जो ये वाला क्वेश्चन है छियालीसवां, इसमें देखो, इसमें है कि नदी का जल प्रदूषण मापा जाता है। अब इसमें ऑप्शन देखो, पहले ऑप्शन में दिया है क्लोरीन की मात्रा से, ओजोन की मात्रा से, नाइट्रोजन की मात्रा से या जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा से। अगर पढ़ा हुआ है ठीक है, बहुत बेसिक सी चीज़ें पढ़ा होता है लोगों ने, घटना चक्र में भी है, हर जगह है, कोई ऐसा टफ क्वेश्चन नहीं था। लेकिन फिर भी मान लो किसी को नहीं आता है या उसको कंफ्यूजन हो रहा है कि भाई क्लोरीन भी हो सकता है, ओजोन भी हो सकता है, नाइट्रोजन भी हो सकता है, या जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा है वो भी हो सकता है, उससे भी हम प्रदूषण माप सकते हैं। भाई एक बात बताओ, हर चीज़ का जो मेन सोर्स है बीमारी का या समथिंग, जैसे बॉडी है, बॉडी में हर बीमारी की जो मेन रूट होती है वो पता है क्या है? जो आयुर्वेद है वो क्या कहती है? आयुर्वेद ये कहती है कि जो बीमारी की पूरी जड़ है, जो रूट है, जो मेन कॉज है वो ऑक्सीजन है। जिस भी ऑर्गन में ऑक्सीजन का सही फ्लो नहीं होता है वो वहाँ पर बीमारी लगना शुरू हो जाती है। तो ये जो आपका कपालभाति हो गया या ये जो आपका अनुलोम विलोम हो गया ना, ये सब वही ऑक्सीजन वाला सिस्टम है। इसके बारे में जब आप डीप में डिग करोगे, मतलब पढ़ोगे इसके बारे में, तो आपको पता लग जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो अब इसी तरीके से बेसिक सा फैक्ट यहाँ पे देखो, एक साफ नदी में और एक नाले में क्या डिफरेंस होता है। नाले में ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम होती है, वही होता है पॉल्यूशन। उसमें इतने ज़्यादा आपने प्लास्टिक की चीज़ें डाल दी, इधर उधर का कचरा हो गया, मल्टीपल थिंग्स, फीकल मैटर भी हो रहा है, तो उस वजह से वो पॉल्यूटेड हो जाती है, तो वहाँ पर ऑक्सीजन गिर जाती है। भाई क्लोरीन से मतलब नहीं है, क्लोरीन, क्लोरीन से पॉल्यूशन नापो नापोगे क्या? मतलब इन चारों में अगर आपको ये हो कि most sensible most logical answer बताओ एकदम पहली बार में पढ़ के, तो आप क्या लगाओगे? भाई ऑक्सीजन ही तो होगा ना, ऑक्सीजन की कमी है, सांस लेने के क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए ना, कार्बन डाइऑक्साइड तो नहीं चाहिए। शुद्ध हवा, सुबह टहलने जाते हो क्यों जाते हो भाई? ऑक्सीजन के लिए जाते हो ना।
पॉल्यूशन नहीं होता है। बेसिक चीज़ इससे समझ सकते हो। अभी नवंबर आएगा, जैसे दिवाली होगी तो दिवाली होगी तो ये पराली वगैरह जब जलाई जाएगी तो उसके बाद आपने देखा होगा शाम के तीन चार बजे के आसपास ही पूरा धुंध छा जाती है, वो स्मोक होता है, ठीक है। तो वो क्या है, पॉल्यूशन है भाई, ऑक्सीजन कम हो जाती है, इतना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ जाता है, बाकी गैसेस का बढ़ जाता है, वो मिल करके पूरा स्मोक बना लेते हैं। तो समझ में आ रहा है कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो पॉल्यूशन जब मापना होगा तो उसमें ऑक्सीजन देखेंगे भाई, क्लोरीन थोड़ी ना देखेंगे, ओजोन थोड़ी ना देखेंगे, नाइट्रोजन थोड़ी ना देखेंगे। तो I think आपको समझ में आ रहा होगा कि इस तरह से भी क्वेश्चन को आप डील कर सकते हो। अब इसमें देखो, ध्यान से देखो, अब ये जो क्वेश्चन है पचपनवा वाला, यही मैंने आपको बात भी कर रहा था कि जैसे फायान है, वेनसांग है, इत्सिंग है, अलमसूदी है, तो इन, ये इंपॉर्टेंट ट्रैवलर्स हैं, इनके बारे में पूछा जाता है। तो जैसे फायान किसके टाइम पे था, चंद्रगुप्त टू था या कोई और था, पता होना चाहिए। या जैसे वेनसांग है तो वेनसांग किसके टाइम पे था, पता होना चाहिए, कितने साल वो आया, कब आया, छः सौ उनतीस में आया, फिर वो कब तक रहा, कितने साल वो यहाँ से क्या लेके गया, थोड़ा थोड़ा तीन चार बेसिक फैक्ट जो है पता होने चाहिए कि कहाँ से कौन आया था। अब इसी में इत्सिंग और अलमसूदी चार हैं। अब इसमें आपको यह देखना है कि भाई जो फायान और वेनसांग है ये तो जनरली हर किसी को पता होते हैं, इसलिए because फायान और वेनसांग अलग अलग उनका टाइम पीरियड है, लेकिन वो जिन रूलर्स के टाइम पे हुए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे फायान है वो जिसके टाइम पे था और वेनसांग जिसके टाइम पे था वो इतने इंपॉर्टेंट है कि उसके बारे में दस बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो जो सिंसियर कैंडिडेट होता है वो पढ़ के जाता है फायान और वेनसांग के रूलर्स के बारे में, जिनके समय वो हुआ करते थे। तो फायान वेनसांग आप गलत नहीं करोगे, इसका जो ऑप्शन है वो डायरेक्टली आप लगा ले जाओगे। अल मसूदी भी लोगों को पता होता है, क्यों? क्योंकि वो जो टाइम पीरियड था गजनवी वाला या उसके बाद फिर गौरी वाला, तो वो टाइम पीरियड ऐसा था कि अल मसूदी में भी लोग कंफ्यूज नहीं होते हैं, इतना उनको नहीं डाउट होता है। जैसे अगर आप स्टार्टिंग में एकदम से शुरू करते हो तो आपको जो ओनेसिक्रेटस हैं और अरिस्टोबुलस हैं ये सब मिलते हैं ना, तो वो सब के बारे में पता होता है। जैसे प्लिनी उनी है इनके बारे में पता होता है, जो नेचुरल हिस्टोरिका है वो सब पता होता है भाई बहुत बेसिक चीज़ है, पहले पन्ने पे दिया हुआ है ल्यूसेंट वगैरह में, तो उनके बारे में डाउट नहीं होता है। लेकिन जो इत्सिंग है इसके बारे में बहुत ज़्यादा बात नहीं की जाती है, बहुत ज़्यादा नहीं देखा जाता है कि इसका टाइम पीरियड क्या है या ये किस किस समय पर आया था। जब आप गुप्तास के बारे में पढ़ोगे वहाँ पर आपको कुछ कुछ चीज़ें इत्सिंग से रिलेटेड मिलेंगी, लेकिन फिर भी अगर आपने उसको ढंग से फोकस नहीं किया तो इत्सिंग आप स्किप कर दोगे और आप अल-मसूदी पे आ जाओगे या उसके पहले के फेन, फायान और वेनसांग के बारे में बात करोगे। लेकिन यहाँ पर उन्होंने देखो इत्सिंग का ही गलत दिया हुआ था। तो इस तरह से आपको ट्रैक करना है कि जो जो इंपॉर्टेंट हैं उनका अगर आपने दो फैक्ट भी जान रखे हैं, उनके बारे में पता रखा है आपने, पता कर रखा है आपने, तो आपके लिए बहुत ईजी होगा ट्रैक करना चीज़ों को। अब जो ये वाला क्वेश्चन है इसमें देखो यार इकसठ वाला जो है, जिसमें काशी लालिमा जो है निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजाति है, भिंडी की प्रजाति है, ठीक है, काशी लालिमा। अब इसमें जो ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, गाजर दिया हुआ है, गाजर भी यार रेडिश, वही मतलब पिंकिश रेडिश ऑरेंजिश होती है, तो उससे भी आप एक गेस कर सकते हैं कि भाई गाजर होगा, आपको प्याज लग सकता था, आपको टमाटर लग सकता था, लेकिन इसमें जो एक्चुअल में रियल आंसर था वो भिंडी था। अब भिंडी एक्चुअली इंपॉर्टेंट है, इससे पहले पूछा जा चुका है, मेहनत करोगे जाओगे मिल जाएगा, वरना फिर मैं दिखाऊंगा तो आपको भरोसा हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो लंबा हो जाएगा, नहीं तो दिखा देता, ये आ चुका है पहले, भिंडी के बारे में बहुत पूछ चुका है, तो भिंडी के बारे में पूछता है, इसलिए भिंडी इंपॉर्टेंट था, तो भिंडी पढ़ के जाते तो ये क्वेश्चन कर लेते। दूसरी चीज़, काशी लालमा ये पहली वाली हुई थी, ये न्यूज़पेपर में भर भर के आया था, आज भी अगर सर्च कर लोगे तो आपको मिल जाएगा, काशी लालमा भिंडी सर्च करना और लेडीज फिंगर आपको मिल जाएगा कि इसके ऊपर रिसर्च हुई थी, इसकी ये वैरायटी निकली थी, तो ये उन्होंने वहाँ पे पूछ लिया था, तो ये इंपॉर्टेंट था। क्योंकि पहली मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि यार पहली कोई अगर चीज़ हो रही है डेवलप, पहली बार कोई चीज़ अगर इन्वेंट की जा रही है, डिस्कवर हो रही है, तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट होती है, उसके बारे में थोड़ा पढ़ लिया करो, ये लोग फोकस करते हैं। तो इस तरह से ये वाला क्वेश्चन जो है इसको आप देख सकते थे।
इसके बाद में जो ये चौंसठवां क्वेश्चन है इस पे आओ, जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड है पॉल्यूटेंट, इसका मेन सोर्स पूछा है, तो अब मेन सोर्स कौन सा होगा, तो इसमें हाइड्रोजन सल्फाइड में अगर आपको मालूम है कि भाई जो रॉटन एक्स होता है उसमें जो स्मेल होती है वो एच टू एस की होती है, यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड की, सड़े हुए अंडे की, जो थोड़ा बहुत भी एग वेग खाते हैं या उससे थोड़ा बहुत भी आइडिया है उनको बेसिक, तो वो जानते होंगे कि कितनी खराब सी स्मेल होती है रॉटन एग की, तो वैसी वो स्मेल होती है हाइड्रोजन सल्फाइड की। तो अब इन्होंने पूछा है कि मेन सोर्स क्या होगा, भाई ऑटोमोबाइल है, तेल रिफाइनरी है यानी कि ऑयल रिफाइनरी, ये जो आपके ये थर्मल पावर प्लांट है, इनमें सड़े हुए अंडे ऐसी महक आ सकती है या कोई बहुत खराब महक आ सकती है, इस तरह से दिमाग लगाना था। या जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड है तो उसमें पॉल्यूटेंट इन्होंने जब पूछा है तो जब उसमें आंसर देख रहे हो तो उसमें देखो यार ऑटोमोबाइल हो गया, ऑयल रिफाइनरी हो गया, ताप विद्युत संयंत्र हो गया, ये थोड़े थोड़े one and the same thing लग रही है कि मतलब आसपास की चीज़ें हैं वही है। लेकिन जो पहला ऑप्शन है उसमें देखो क्या है कि सड़े हुए वनस्पति एवं पशु पदार्थ, लाइक जो एनिमल फीकल मैटर वगैरह है, जो भी उन्होंने एक्सक्रीट वगैरह एक्सक्रीट वगैरह किया, तो वो और जो प्लांट्स वगैरह जो एकदम सड़ जाते हैं तो धीरे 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 स्मेल आने लगती है। जैसे अगर आपने कभी नोटिस किया हो तो कुछ कुछ जो पार्क होते हैं जब बहुत ज़्यादा बारिश वारिश होती है तो उनका जो you know matter plant plant जो झाड़ी वाड़ी पूरा दबती चली जाती है, तो वो धीरे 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 मॉइस्चर से वहाँ पर स्मेल आने लगती है काफ़ी ख़राब सी, तो वही उन्होंने पूछ लिया था। तो इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा आप दिमाग लगाते तो ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो सकता था। अब इसके बाद में जो क्वेश्चन है वो ये वाला है 69, इसमें देखो, इसमें उन्होंने ये पूछा है कि कौन सा सही मैच नहीं है। अब इसमें अगर आप डेनिश देखोगे तो डेनिश डेनमार्क, भाई डेनिश कंपनी भी आई थी तो आपको पता होना चाहिए कि भाई डेनिश डेनमार्क ये सही है, उनकी लैंग्वेज जो है कंट्री की वो ये हो सकती है डेनिश डेनमार्क। जो डच है नीदरलैंड का, वो लोग भी भाई आए थे, डच कंपनीज आई थी, आपको पता है भाई डच डच लोग थे, तो डच डच डेनमार्क डच नीदरलैंड भी बहुत ईजी है। इसके बाद में जो मंदारिन है चीन और जो बहासा है थाईलैंड, ये दोनों ऐसी चीज़ें थोड़ा सा टफ थी, तो दो ऑप्शन तो आप वैसे भी हटा लोगे, इन दो में आपको डाउट होता, पचास परसेंट पॉसिबिलिटी थी, कोई भी एक ऑप्शन पर आप जाते तुक्का लगाते तो चांसेस आर हाई कि आपका दोनों में से कोई एक है तो सही हो सकता था, गलत भी हो सकता था, तो ये है पचास परसेंट का था। फिर भी अगर थोड़ा बहुत भी अगर दिमाग है या दिमाग इन द सेंस कि अगर थोड़ा बहुत भी न्यूज़पेपर पढ़ते हो और दिमाग से पढ़ते हो, लाइक ऐसा नहीं कि सिर्फ रट रहे हो साइड टाइप, तो उसमें आप जब कोरोना का टाइम हो रखा था तो आपने देखा होगा कि जो मंदारिन, मंदारिन वहाँ की लैंग्वेज है भाई चीन की, ठीक है, बहुत ज़्यादा ये वर्ल्ड में भी बहुत ज़्यादा बोली जाती है, मंदारिन के बारे में सर्च करोगे पढ़ोगे मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया के अंदर या ओशिनिया कॉन्टिनेंट में स्पेशली ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में, तस्मानिया में आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जो मंदारिन बोलते हैं। इवन जो ऑस्ट्रेलिया में भी लोग हैं वो भी बहुत ज़्यादा मंदारिन बोलते हैं, वहाँ पर बोली जाने वाली भाषा है, प्रॉपर बोली जाती है, बिकॉज वहाँ पे चाइनीज़ लोग बहुत रहते हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो जब ये कोरोना वगैरह हुआ था तो पेंडेमिक के टाइम पे बहुत सारे लोग कम्यूट कर रहे थे एंड बंद बंद कर दिया था कि भाई चाइना से अब you know flight flight नहीं आएंगी एंड सारी चीज़ें नहीं आएंगी, कम्यूट वम्यूट नहीं कर सकते। तो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा रश हो गया था, तो ये पूरा मंदारिन उस समय ये बहुत न्यूज़ में था, ठीक है। तो इस तरह से अभी थोड़ा थोड़ा अगर आप न्यूज़पेपर में कुछ कुछ चीज़ें देख रहे हो तो वो वाली जो नॉलेज है उसको आप यहाँ पर इंप्लीमेंट कर सकते हो। और अगर आपने पढ़ा है थोड़ा बहुत भी चीनी उनके बारे में या लैंग्वेज के बारे में तो वहाँ से फिर अगर सही कर लो तो कर लो, अदरवाइज़ ये टफ है। और अगर इसको नहीं भी मालूम है तो फिर आपको थाईलैंड की जो इन्होंने भाषा दे रखी थी या तो आपको वो मालूम हो, तो यही ऑप्शन था, इसी के थ्रू आप कर सकते थे। लेकिन हाँ, दो ऑप्शन ऊपर के आराम से हटा सकते थे, वो बहुत ईजी थे। एग्जामिनर आपसे यही दोनों के बीच में डाउट चाहता था।
इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको ध्यान से देखो यार, इसमें है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्रभावित नहीं होती है। ऑप्शन देख लो एक बार, जैसे सोन नदी है, हिंडन है, जो भी नोएडा गाजियाबाद दिल्ली साइड के लोग होंगे वो हिंडन नदी के बारे में जानते होंगे, ठीक है। तो हिंडन आपको पता है कि ये है। इसके बाद में जो शारदा नदी है ये भी लोग जानते होंगे, बहुत पॉपुलर है यार शारदा कैनल। जब बारिश वारिश होती है तो आपने देखा होगा कि जो शारदा नदी है उफान पे होती है शारदा कैनल, तो ये जो पूरा आपका लखीमपुर हो गया, सीतापुर हो गया, प्रॉपर वहाँ पे फ्लड व्लड आती है। और वो पूरा जो पीलीभीत से लेकर के जो चली आ रही है, पीलीभीत हो गया, देन आपका लखीमपुर खीरी हो गया, बाराबंकी हो गया, सीतापुर हो गया, वो डूबा रहता है। जो भी थोड़ा बहुत भी उधर साइड के लोग हैं आसपास के भी, वो ये चीज़ जानते होंगे। तो जो शारदा नदी है ये भी है, हिंडन है ये भी है, सोन नदी का भी आप जानते हो। अगर आपको एमपी का बॉर्डर थोड़ा बहुत भी आइडिया है, सोनभद्र मिर्जापुर वाला एरिया और एमपी का बॉर्डर थोड़ा बहुत भी आइडिया है, तो आप जान जाओगे कि हाँ भाई सोन भी है। लेकिन जो आपकी ये वाली नदी है गंडक नदी, ये नहीं है, ये नहीं है, ये आपको पता है कि कहाँ की है। तो इस तरह से भी आप एलिमिनेट कर सकते हो, थोड़ा थोड़ा दिमाग लगा सकते थे। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है 79। इसमें क्या था कि इन्होंने कंट्री दी थी एंड उसकी कैपिटल पूछी थी। अब इसमें उन्होंने एक कंट्री दी थी पहले एंटीगुआ और बारबुडा, उसकी सेंट जॉन्स दी थी। अगर देखो सबसे बड़ी बात तो इसमें आपको रटी होनी चाहिए कि भाई किसकी कंट्री कैपिटल कौन सी है। और मैंने पहले ही बता रखा है कि जो थोड़ी सी ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनमें इधर पिछले छः महीने साल भर में या तो कुछ हुआ है, लाइक प्रेसिडेंट वगैरह चेंज हुए, प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए, या वहाँ की जनता ने कुछ बवाल ववाल कर दिया, इमरजेंसी वगैरह लगानी पड़ी, या फिर you know सत्ता का हस्तांतरण हो रहा है, तो अगर इस तरीके का कुछ हुआ है तो वो जगह इंपॉर्टेंट हो जाती है, उसकी कैपिटल वैपिटल पूछ सकता है। या फिर कुछ कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं उनकी जो कैपिटल है वो पहले कुछ थी लेकिन उनका अब नाम कुछ और है, ठीक है, तो वो पूछा जा सकता है। जैसे अगर जिम्बाब्वे है तो पहले उसका नाम क्या था या अब उसका नाम क्या है, इस तरीके से अगर कुछ नाम वाम चेंज हो गया है तो पूछा जा सकता है, जैसे गोल्ड कोस्ट वगैरह। एक तो ये होता है। दूसरी चीज़ ये होती है कि कुछ कुछ कंट्री ऐसी होती हैं जिनकी कैपिटल बहुत कंफ्यूजिंग होती है, बहुत तुम्हें मतलब आप नाम पढ़ोगे आपको लगेगा यार इसको लिख लें दो बार, वरना इसकी स्पेलिंग भूल जाएंगे, ये याद नहीं होगी या ये गलत कर देंगे, सही से बहुत से लोग लिख भी नहीं पाएंगे, उसमें कंफ्यूजन हो जाएगा यार ई था कि ए था। इस टाइप की जो कंफ्यूजन वाली थोड़ी सी कैपिटल होती है उनके बारे में अक्सर पूछता है अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो। उसमें उन्होंने क्या किया कि जो एंटीगुआ बारबुडा है और जो अल सल्वाडोर है ये तो बहुत ईजी ऑप्शन दे दिए, और बहामास नसाउ वाला जो है बहुत ईजी ऑप्शन दे दिए कि हाँ ठीक है बहामास का नसाउ पता होता है जनरली, अल सल्वाडोर का सैन सल्वाडोर है, एंटीगुआ बारबुडा सेंट जॉन्स। यहाँ पर जो इन्होंने दूसरा ऑप्शन दिया है डोमिनिका का सेंटो डोमिंगो, सेंटो डोमिंगो, इसमें इन्होंने एक कंट्री जो है उसकी कैपिटल बदल दी और जिसकी कैपिटल दी है उसकी कंट्री बदल दी। मतलब एक्चुअल में जो सेंटो डोमिंगो है वो है डोमिनिकन रिपब्लिक की, और यहाँ पर जो डोमिनिका है इसकी जो कैपिटल है वो है रूसो, रूसो या Roseau, whatever you call it. So Dominica, Roseau और डोमिनिकन रिपब्लिक। तो ये जो डोमिनिकन रिपब्लिक और जो डोमिनिका, ये दो शब्द आपस में जो कंफ्यूजिंग है ना, इनको उन्होंने इनकी एक एक की कंट्री कैपिटल उठा ली। तो इस तरह से वो आपको कंफ्यूज करता है। ये बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल था, जो समझदार होगा वो यहाँ से समझ जाएगा, इसको नोट डाउन कर लेगा और इस चीज़ को आगे इंप्लीमेंट करके देखेगा। इसके बाद में 88 क्वेश्चन को मैं बताता हूँ। हाँ, अब इसमें भी वही है सिंपल, 88 में देखोगे ऑड वन आउट था, इसमें उन्होंने पूछा था कि कौन सा एक डिफरेंट है। तो इसमें अगर ध्यान से देखोगे यार तो एक था जो कंपास होता है आपका, जिसको प्रकार या प्रकार कुछ ऐसे बोलते थे, तो वो हो गया। एक आपका यहाँ पर सुई है, नीडल, एंड एक चुंबक हो गया मैग्नेट। ये तीनों वो हैं, कोई चीज़ है लाइक ऑब्जेक्ट है ना। और जो एक उसमें बताया गया वो क्या है, वो दिशा है, वो आपका क्या है, वो डायरेक्शन है। तो अब जैसे कंपास हो गया या आपका जो ये नीडल वगैरह है, मैग्नेट है, तो ये अलग चीज़ हो गई, वो बिल्कुल अलग चीज़ है, वो डायरेक्शन हो गई, तो वो अलग था ऑब्वियसली, ऑड अपने आप ही ऑड वन आउट हो गया। इसके बाद में अगर आप बात, अब देखो जैसे ये वाला क्वेश्चन है 102 वाला, इसमें ध्यान से देखो, इसमें है कि पौधों में गूटी लगाने का कार्य किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है, यानी कि the practice of gutti in plants is used for the purpose of, यानी कि मतलब चलो ठीक है आपको कुछ नहीं मालूम, मैं मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको नहीं मालूम कि गूटी क्या होता है, आपको नहीं मालूम कि इसका क्या यूज़ हो सकता है, लेकिन नहीं आता छोड़ दो। पहली बात तो ये टफ क्वेश्चन है, डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसको रैंडम क्वेश्चन मानते हैं एंड ये छोड़ दो अगर आपने बाकी क्वेश्चंस ठीक कर रखे हैं। लेकिन अगर आपको ये है कि नहीं यार मेरे अटैम्प्ट कम है या मुझे ये सही करना चाहिए, एक बार ट्राई करके देखते हैं, तो उसका तरीका क्या है, देखो ऐसा ये चीज़ें काम करती हैं, इस तरह से दिमाग लगा सकते हो। नहीं मालूम है कुछ भी तब भी इसमें ये सोचो कि यार पौधों में गूटी लगाने का काम है और कुछ किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए कर रहे हैं। अच्छा कोई चीज़ लगाने की बात कर रहे हैं, कोई चीज़ लगाने की बात कर रहे हैं। ऑप्शंस देखो एक बार, इसमें है कि कीटों के नियंत्रण के लिए, यानी कि इंसेक्ट्स वगैरह को कंट्रोल करने के लिए कोई चीज़ लगाई जा रही है, तो क्या ये हो सकता है? हो सकता है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है कि वानस्पतिक प्रसारण के लिए, यानी कि जो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है उसके लिए, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन अगर आपने थोड़ा बहुत भी बायोलॉजी वगैरह पढ़ी है तो हाइड्रो हाइड्रा के बारे में अगर थोड़ा बहुत भी आपने पढ़ा हो तो आप कर ले जाओगे, वरना फिर ये है कि थोड़ा बहुत आना चाहिए, नहीं आता है तो फिर ऑब्वियसली आप इन दोनों ऑप्शंस में एक डाउटफुल रहोगे। लेकिन आगे के जो दो ऑप्शन है वो उन्होंने बिल्कुल देसी घी के लड्डू की तरह दे दिया था कि दांत नहीं है तब भी खा लो। देखो बीजों के अंकुरण के लिए भाई अगर सीड का जर्मिनेशन होगा, सीड्स का जर्मिनेशन होगा तो उसमें कोई चीज़ लगाएंगे क्यों, कोई चीज़ डालेंगे ना, कोई चीज़ बोएंगे ना, इतना तो सबको आइडिया रहता है। चौथा जो ऑप्शन था उसमें देखो कि है खरपतवार के नियंत्रण के लिए, यानी कि जो वीड कंट्रोल है उसके लिए, ठीक है, उसमें चीज़ें स्प्रिंकल की जाती हैं। अगर आपने थोड़ा बहुत भी अगर पहले के पीवाईक्यू वगैरह लगा रखा है तो आपको देखा होगा कि ब्यूटाक्लोर है और भी कुछ कुछ जो होते हैं सब्सटेंस वगैरह, तो उनको स्प्रिंकल किया जाता है, उनका छिड़काव किया जाता है, सो that ये जो खरपतवार हैं या जो शाकनाशी वगैरह होते हैं जो सब्जियां वब्जियों को पूरा बर्बाद कर देते हैं, तो वो खत्म हो जाए, वो इन्फेक्शन फैले नहीं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, वो उस चीज़ को वेस्ट ना कर दें। तो जो तीसरा और चौथा ऑप्शन है, कोई इन दोनों के लिए क्या कोई चीज़ लगाई जा सकती है या लगाई जाएगी? जनरली नहीं। तो ये दोनों ऑप्शन हट गए, पचास परसेंट आपके पास पॉसिबिलिटी आ गई, दोनों में से कोई भी ऑप्शन तुक्का लगाते हैं अगर आप पहले दूसरे में से तो आपका सही हो जाता है, ठीक है, पचास परसेंट चांसेस ये हैं। अब इसके बाद भी अगर थोड़ा बहुत भी अगर गंभीर अभ्यर्थी है, लाइक वो बहुत गंभीरता से पढ़ता है, पढ़ते टाइम उसका फोकस अच्छा होता है, वो ये दिमाग लगाया कि यार पौधे में गोटी लगाई जा रही है तो इसका मतलब कि कुछ ना कुछ मैकेनिकल सपोर्ट टाइप दिया जा रहा है। मतलब सपोर्ट ऐसे समझो कि आपका हाथ है टूट गया, अब उसमें उन्होंने जो प्लास्टर चढ़ाया वो क्या है भाई, मैकेनिकल सपोर्ट के लिए है कि उतने दिन उन्होंने प्लास्टर कर दिया, अब उसको एक पीछे से सपोर्ट रहेगा तो आपकी वो चीज़ स्ट्रांग रहेगी, वो उसको होल्ड कर लेगा वहाँ पे हड्डी को एंड बाकी चीज़ें फिक्स हो जाएंगी। तो उस तरह से आपने देखा होगा कि जब कभी छोटा पौधा होता है जैसे टमाटर वगैरह का, ये सब बेसिक चीज़ें, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि मैं आपको बता रहा हूँ तो बहुत कोई नई चीज़, आप भी जानते हो। जैसे टमाटर का पौधा है, छोटा पौधा होता है, या बैगन का पौधा है, छोटा पौधा होता है, तो कई बार जब बारिश वारिश सडनली हो जाती है तो वो एकदम गिरने लगता है, because वो अंदर तक उसकी रूट गई नहीं होती है। तो उसमें आप एक लकड़ी बांध देते हो, वो जो घरों में होता है ना, जिसकी वो एक ऐसे फेंसिंग में यूज़ होती है लकड़ी, तो उस टाइप की आप एक लकड़ी बांध देते हो सो that उसको एक मैकेनिकल सपोर्ट रहे। एंड then कभी कभी बेल वेल जो होती है, जैसे अमर बेल है, तरोई वगैरह है, तोरिया वगैरह जिसको बोलते हो, तो वहाँ पे उसमें लकड़ी वगैरह लगा देते हैं, बेल ऊपर उठती चली जाती है। जो थोड़ा सा अल्ट्रा मॉडर्न लोग हैं वो मनी प्लांट से इसको रिलेट कर सकते हैं कि मनी प्लांट वगैरह घर में लगाते हैं तो कोई ना कोई उसको मैकेनिकल सपोर्ट दे देते हैं। उस तरह से अगर आप इतना दिमाग भी लगा ले जाते तो आप यहाँ पर पौधों में बूटी लगाने का काम में आराम से ये वानस्पतिक जो प्रसारण है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन, ये लगा के आते। बाकी कीटों के नियंत्रण के लिए यानी कि इंसेक्ट्स के कंट्रोल के लिए अगर आप देखो तो भाई इंसेक्ट्स के कंट्रोल के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या लगाओगे, कोई पर्दा टाइप लगा सकते हो। जैसे आपने देखा होगा कोई कोई प्लांट्स होते हैं तो उनमें आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पर जो जैसे ये जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, अगर आप कभी सी मैप वगैरह गए हो या इस तरीके के किसी ऑर्गेनाइजेशन में गए हो तो वहाँ पे क्या होता है, कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो हीट के लिए बहुत ज़्यादा रिसेप्टिव होते हैं। मतलब अगर उनको बहुत ज़्यादा आपने गर्मी, अगर उनको सूर्य की रोशनी पड़ गई तो वो जल जाएंगे। तो उनके बचाव के लिए फिर क्या होता है कि यार उस पर ऐसे करके हरे कलर का चदरा डाल देते हैं, पूरा एक ऐसे बेडशीट पड़ी रहती है और ऐसे एक हरे कलर की जाली टाइप पड़ी रहती है। सो उस चादर के पड़े रहने से क्या होता है, डायरेक्ट वो कॉन्टैक्ट में नहीं आते हैं हीट के, तो इंसेक्ट्स वगैरह का बचाव भी होता है, बाकी चीज़ें भी होती हैं। तो इस तरह से आप एक दिमाग लगा सकते थे कि इसमें ये भी हो सकता है, लेकिन जनरली इस चीज़ में आप इस ऑप्शन के साथ आपको ज़्यादा एक लगता कि हाँ ये फेवरेबल ऑप्शन है, लॉजिकल लग रहा है, सेंसिबल लग रहा है, तो ये ऑप्शन को आप यहाँ से ऐसे कर सकते थे। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको ध्यान से देखो। इसमें 106 नंबर पे जो है इसमें है कि यार कौन से ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जिसमें सबसे ज़्यादा जो आवश्यक एमिनो एसिड्स हैं, यानी कि जो एसेंशियल एमिनो एसिड्स हैं, पता होगा आपको बेसिक कि amino acids are of two types like essential and non essential. तो अब इसमें जो आवश्यक एमिनो एसिड्स हैं इनमें बेस्ट सोर्स कौन सा है। अब इसमें एक बार एमिनो एसिड्स बेसिकली कह सकते हो तुम प्रोटीन, प्रोटीन टूटता है तो अमीनो एसिड, ठीक है। तो अब इसमें ऑप्शन देखो, केला है, दाल है, अंडा है, मछली है। केले में नहीं होता है, केले में उतना नहीं होता है, मतलब केला कोई रिच सोर्स नहीं है ऑफ प्रोटीन, ठीक है, तो या एमिनो एसिड्स, ठीक है, one and the same thing है बेसिकली, प्रोटीन एंड एमिनो, अगर आप देखोगे इनडायरेक्टली तो केला तो नहीं हो सकता, ये ऑप्शन आपने हटा दिया। देन बात आती है दाल की। भाई दाल में क्या सारे एसेंशियल एमिनो एसिड्स होंगे? दाल में सारी चीज़ें होंगी? नहीं होती हैं। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया है तो आपने देखा होगा कि जो दाल है उसको चावल के साथ मिक्स किया जाता है, मतलब जनरली बोला जाता है यार दाल चावल खाओ, because there is a reason behind that. दाल में कुछ प्रोटीन्स होते हैं, कुछ अमीनो एसिड्स होते हैं, एंड चावल में कुछ अमीनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन होता है, तो वो दोनों मर्ज करके एक कंप्लीट फूड बनता है, इसीलिए वो, इसीलिए दाल एंड चावल का कॉम्बिनेशन होता है, इतना शायद मालूम होगा आपको। तो इसलिए दाल भी नहीं है, दाल अपने आप में नहीं है, चावल होना चाहिए उसके साथ में। इस अब इसमें बचा ऑप्शन अंडा और मछली, तो दो ऑप्शन आपने हटा दिए, अंडा मछली पे आप आ सकते थे, यानी कि एग एंड फिश। अब इसमें अगर आपको मालूम है कि egg is the right answer then ठीक है, नहीं भी मालूम है तो दो ऑप्शन के बीच में आप डाउट करते एंड उसमें आपकी पचास परसेंट चांसेस रहते। फिर भी अगर आप देखोगे तो अंडे उसमें अंडे में एग में एक्चुअल में होते हैं एंड इसका हंड्रेड परसेंट एब्जॉर्प्शन रेट भी होता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि प्रोटीन प्रोटीन के लिए अगर चाहिए है तो सोयाबीन बेस्ट सोर्स है, सोयाबीन बेस्ट सोर्स है, उसमें बहुत ज़्यादा होता है। भाई सोयाबीन का एब्जॉर्प्शन नहीं है, साइंटिफिक आर्टिकल आप जाकर के पढ़ लो, जो चीज़ आप सोयाबीन आप खाओगे सौ ग्राम वो भी बहुत होता है एक्चुअल में, और उसके बदले में अगर आप एग खाओगे तो सोयाबीन में जो आपको प्रोटीन का कंटेंट मिल रहा है और जो एग में कंटेंट आपको प्रोटीन का मिल रहा है उसमें कंजप्शन में जब आप उसको एब्जॉर्ब करते हो, बॉडी में जब आप खाते हो उसे, तो एग बहुत रेडिली एब्जॉर्बेबल चीज़ है एंड उसके कंपेरिजन में सोयाबीन उतना रेडिली एब्जॉर्ब नहीं होता है। This is a different. And मैं ये नहीं कह रहा, ये ये मैं नहीं कह रहा हूँ अपने मन से, ये साइंटिफिक चीज़ें हैं, ये रिसर्च है इसके ऊपर, ठीक है। तो इसीलिए आप देखोगे जो प्रो एथलीट हैं वो अंडे लेंगे, वो एग लेंगे, वो जो अदर नॉन फैटी चीज़ें हैं या जो एनिमल प्रोटीन बेसिकली, जैसे दूध हो गया, पनीर हो गया, वे प्रोटीन हो गया, वो ये सब लेंगे रादर देन कि वो सोयाबीन पे फिक्स करें। तो ये चीज़ होती है। तो इस तरह से बहुत बेसिक चीज़ें हैं ये, लेकिन अगर आपको पता है तो इनसे आप ये आंसर निकाल सकते थे। अब इसके बाद में ये जो क्वेश्चन है 108 नंबर पे, ये इजी क्वेश्चन है, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत भी अगर आपको आइडिया है तो आप इजीली निकाल ले जाओगे, अगर आपको नहीं भी एग्जैक्टली याद है। अब जैसे भेड़ है तो यह भेड़ की थार पार्कर जो होती है वो बहुत पॉपुलर है, बहुत पॉपुलर है। इसी तरीके से बकरी की जमुनापारी बहुत पॉपुलर है। अगर आपको डाउट होता भी तो भैंस और गाय में होता कि जो गाय है वो सिंधी होती है कि नहीं होती है, या जो भैंस है वो भदावरी होती है या नहीं होती है, तो इन दोनों में आप डाउट कर सकते थे। फिर भी जो एक सिंसियर कैंडिडेट होगा उससे ही एक्सपेक्ट करता है एग्जामिनर कि आप गाय और भैंस के बारे में स्पेशली पढ़ के जाओ। मतलब गाय भैंस के बारे में तो पता होना चाहिए ना यार, गाय के ऊपर इतना ज़्यादा इशू चलता रहता है, कभी भैंस के ऊपर इतना ज़्यादा इशू चलता रहता है। तो अगर आप काऊ एंड बफेलो का नहीं पढ़ के जा रहे हो कि उसकी कौन सी है, तो फिर कहीं ना कहीं आप लूज आउट कर रहे हो। उन्होंने बकरी और भेड़ का ऑप्शन सही दिया था। तो अगर आप जैसे कभी इस तरीके से तुक्का लगाना भी है तो उसमें ये देखो यार कि एग्जामिनर हमसे भेड़ की पूछना चाहेगा क्या, या हमसे बकरी की पूछना चाहेगा, और उसमें जबकि ऑप्शंस में काऊ एंड बफेलो भी दिया गया है, तो एक बार थोड़ा सा फोकस कर सकते थे काऊ या भैंस पे। एंड ऐसा नहीं है कि ये इसी में है, अदर पेपर्स में भी, यानी कि आपका जब नेक्स्ट पेपर आएगा उसमें भी आप इस चीज़ को ध्यान में रख सकते हो। It's just कि आपको ये चीज़ दिमाग में रखनी पड़ेगी। उस टाइम पर आपके दिमाग में ये जो लॉजिकल चीज़ मैं बता रहा हूँ, जो सेंसिबल चीज़ बता रहा हूँ, ये स्ट्राइक करनी चाहिए। और वो तब स्ट्राइक करेगी जब पहले से प्रैक्टिस होगी। ऐसे कोई ऊपर से ब्रह्म वाक्य या ऐसे कोई एकदम से चमत्कार नहीं होगा, बिजली नहीं कड़केगी कि लाओ लाओ आज इनको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो इनके दिमाग में ये हम स्किल दे दें, नहीं, वो आपने पहले से प्रैक्टिस की होगी तो आप कर पाओगे। अब इसके बाद में जो क्वेश्चन है 111 नंबर पे, इसको देखो। इसमें उन्होंने बेसिकली पूछ रखा है कि जो ट्रेडिशनल फोक ड्रामा होता है भांड पाथर, it is related to which state या यूनियन टेरिटरी। अब इसमें यार भाई उत्तर प्रदेश में आप रहते हो, मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि हर मतलब 95% लोग एटलीस्ट यूपी से ही बिलोंग कर रहे हैं। तो अगर आप यूपी के हो तो आपको यूपी का पता है, मतलब पता ही होगा, इतना तो बहुत बेसिक है ना यार कि यहाँ पे अगर कोई ट्रेडिशनल फोक ड्रामा है तो पता होना चाहिए, जैसे कथक वगैरह है या यहाँ का जो क्लासिकल म्यूजिक है तो वो बेसिक आपको अपने जगह का तो पता ही होना चाहिए, पता ही होता है जनरली। तो उत्तर प्रदेश का तो ये है नहीं। असम का बिहू आपने सुना होगा, बहुत पॉपुलर है बिहू डांस, कई क्रिकेटर वगैरह हैं वो भी जब you know wicket wicket ले लिया तो डांस वांस कर रहे हैं, तो बिहू डांस बहुत पॉपुलर है, बात बात होती रहती है, ये कई बार आ भी चुका है यूपीएससी में, it has been asked multiple times Assam का बिहू। उत्तर प्रदेश का आपको पता ही है। अब गुजरात और जम्मू कश्मीर में आपको थोड़ा सा डाउट हो सकता था, तब भी आप यहाँ पर दो ऑप्शन हटाने के बाद 50% प्रोबेबिलिटी के साथ में आ गए हो, दोनों में से कोई भी ऑप्शन लगाते 50% चांसेस थे सही होने के। फिर भी अगर आपको थोड़ा बहुत भी अगर गुजरात का आइडिया है कि गुजरात में यार एक गरबा होता है और गुजरात में दूसरे दूसरे होते हैं, लेकिन गुजरात में मैंने कभी भांड पाथर तो नहीं पढ़ा, तो जम्मू कश्मीर में हो सकता है। दूसरी चीज़, यहाँ पर इसने जो ऑप्शन दिए हैं उसमें इसने which state and union territory दिया था, यानी कि स्टेट और यूनियन टेरिटरी, तो वहाँ पर भी आप थोड़ा सा एक गेस कर सकते थे कि भाई जम्मू कश्मीर हो सकता है क्या, क्योंकि वो भी यूनियन टेरिटरी। तो इस तरह से भी क्वेश्चंस को कभी-कभी डील कर सकते हो आप। अब इसके बाद में जो क्वेश्चन है उसको ध्यान से देखो, एक सौ सोलहवां क्वेश्चन जो है इसमें यह था कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्रेंट इंडेक्स से रिलेटेड है, which of the following is related to Brent index. अब इसमें चार ऑप्शन दिए गए, एक बार ऑप्शन देख लो। इसमें कच्चे तेल की कीमतें हैं, यानी कि जो क्रूड ऑयल है, इसके बाद में तांबे की भविष्य की कीमतें, सोने की भविष्य की कीमतें एंड उसके बाद में शिपिंग रेट इंडेक्स। चारों ऑप्शन आपने देख लिए। अब इसके बाद में पहली चीज़ तो ये है कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी। क्यों? क्योंकि कोई भी न्यूज़पेपर अगर आपने बेसिकली देखा है, बहुत ज़्यादा नहीं भी देखा है लेकिन बेसिक हल्का फुल्का भी कभी पढ़ लेते हो उठा के, तो जो स्पोर्ट्स के पहले वाला सेक्शन होता है ना इकॉनमी वाला, उसमें एक आर्टिकल दो आर्टिकल जरूर आते हैं, जरूर daily on a daily basis आते हैं। दैनिक जागरण ले लो, अमर उजाला ले लो, हिंदुस्तान ले लो, कोई भी आप अखबार ले लो, उसमें आपको डेली एक पेपर, एक पेज देखने को मिलेगा। उसमें क्रूड ऑयल के ऊपर कुछ ना कुछ बात चलती रहती है, ऑयल के ऊपर, पेट्रोलियम के ऊपर कुछ ना कुछ बात चलती रहती है, क्योंकि सेंट्रल एशिया में या ये जो आपका मिडिल एशिया, मिडिल ईस्ट वाला एरिया है, इसमें कुछ ना कुछ चलता रहता है। इराक, इराक वाला, सऊदी अरब वाला, यूएई वाला, फिर इंडिया से उसका जो पूरा है ना एक्सपोर्ट इंपोर्ट, वो कुछ ना कुछ बात होती रहती है। पेट्रोल कम ज़्यादा होता रहता है, जैसे अभी इलेक्शन आएगा तो पेट्रोल के प्राइस ड्रॉप होंगे, तो इस तरह से कुछ कुछ चीज़ें चलती रहती हैं। तो ये न्यूज़ में बहुत रहता है, तो डायरेक्टली ये वहाँ से एक आपसे जनरल नॉलेज के बेसिस पे चीज़ पूछ ली थी, अगर आपको आता है तो ठीक है। अब नहीं आता है, मान लो, मान लो किसी ने नहीं सुना है, तो वो कैसे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा देख सकता था कि भाई लाओ ट्राई करते हैं। सबसे पहले इसमें देखो शिपिंग रेट इंडेक्स, भाई शिपिंग रेट इंडेक्स आपसे क्यों पूछेगा, मतलब क्या लॉजिक है? अगर आपसे पूछेगा ही तो आपसे शिपिंग रेट का कोई कॉन्सेप्ट होगा वो पूछेगा। शिपिंग रेट इंडेक्स कोई ऐसी इंपॉर्टेंट इंडेक्स तो है नहीं जो आपसे एग्जामिनर जानना चाहेगा, तो एक मिनट के लिए यहाँ पर रुक सकते थे आप। उसके बाद में आपने देखा यार एक ऑप्शन में दिया है तांबे के भविष्य की कीमतें, यानी कि कॉपर के फ्यूचर प्राइस। भाई दुनिया में इतनी इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, प्लेटिनम है, गोल्ड है, हर जगह बात चलती रहती है कि ये फ्लक्चुएट हो रहा है, ये बढ़ रहा है। भाई आपसे तांबे का क्यों पूछेगा? मतलब पूछेगा भी तो कुछ ऐसा पूछ सकता है ना जो बहुत इंपॉर्टेंट हो, बहुत वैल्यूएबल चीज़ हो, कोई नई ऐसी मिनरल हो या कोई चीज़ हो जो मिली हो जिसकी बहुत वैल्यू हो। तांबे का क्यों पूछेगा जबकि उसके साथ में सोने का दिया हुआ है, गोल्ड की जो फ्यूचर की जो कीमतें हैं, गोल्ड की फ्यूचर प्राइसेस हैं, वो दिया हुआ है, तो तांबे के चांसेस बहुत कम हैं। मतलब यहाँ पर आप एक रुक सकते थे, होल्ड ले सकते थे। अब आपने यहाँ पे शिपिंग दर हटा दिया, तांबा हटा दिया, इन दो ऑप्शन में आपको डाउट हो सकता था कि भाई कच्चे तेल से रिलेटेड भी हो सकता है ब्रेंट इंडेक्स, या फिर जो सोने के भविष्य की कीमतें हैं इससे रिलेटेड भी हो सकता है। अब इन दोनों ऑप्शन में आप टिक किसी एक में लगाते हैं, पचास परसेंट चांसेस आपके सही होने के थे। और वरना आपको अगर थोड़ा बहुत भी आइडिया है कि भाई सोने की भविष्य की कीमतें हैं तो उसका इंडेक्स ब्रेंट इंडेक्स हो सकता है क्या, मतलब उसकी कीमत कीमत बढ़ती है, ठीक है, आपने अभी सुना था कि उसका पैंतालीस हज़ार हो गया है, पचास हो गया है, फिर जब अक्षय तृतीया आती है या धनतेरस आती है तो बहुत खरीदारी होती है। तो कभी भी आपने जब इतना सारा सामान लिया, इतनी सारी पेपर में चीज़ें पढ़ी कि अक्षय तृतीया पे इतना व्यापार हुआ था, तनिष्क वालों ने अपनी वहाँ पर वो डायमंड रिंग निकाली थी, वो इतने की थी, कहीं पर भी आपने इस तरीके का कोई ब्रेंट इंडेक्स वगैरह पढ़ा? और अगर कहीं पर भी इस तरीके का गोल्ड से रिलेटेड कुछ होगा, कोई मान लो है भी चीज़, तो वो इंडेक्स आपके सामने आई भी नहीं, और वो आपसे पूछेगा क्यों? मतलब कुछ तो लॉजिक होगा ना। जैसे वहाँ पर यहाँ पर इन्होंने आपसे ये ब्रेंट इंडेक्स पूछा है, तो ये क्रूड ऑयल से रिलेटेड है। क्रूड ऑयल अपने आप में इतना इंपॉर्टेंट है कि भाई भाई किस तरह से पेट्रोल का जो दोहन हो रहा है, हर इंसान पेट्रोल डीजल को यूज़ करता है, फिर उसकी रिफाइनरी है प्रॉपर मथुरा में, एंड you know सारी चीज़ें। पहले वो डिगबोई असम वाला जो एक है, जो आपने देखा होगा एक क्वेश्चन आया था RO ARO 2016 में, चलो मैं बता देता हूँ यहाँ पे RO ARO 2016 के PRELIMS में एक क्वेश्चन आया था, उसमें था कि पहला जो कुआं हुआ है वो कहाँ पे डिग किया गया था एंड समथिंग डिगबोई असम असम ऐसे करके आया था। और, और तेल शोधनशालाएँ जो होती हैं, यानी कि जो पेट्रोलियम रिफाइनरीज, इनके बारे में it has been asked multiple times. तो इसका मतलब कि वो पेट्रोलियम के आसपास कुछ कुछ चीज़ें फोकस करते हैं। ये बहुत बड़ा हैक मैंने आपको फ्री में यहाँ पे दे दिया है, इसको नोट कर लेना अगर चाहो तो। तो उस तरह से भी आप यहाँ पे गेस कर सकते थे कि भाई अगर ऑप्शन लगाना ही है तुक्का तो फिर कच्चे तेल की कीमतों पे लगा देते हैं, क्रूड ऑयल प्राइसेस पे लगा देते हैं। तो ये एक तरीका था।
अब उसके बाद में जो एक सौ अट्ठारहवां क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखो। इसमें उन्होंने कहा है कि यार पूर्वी उत्तर प्रदेश की पहली केबल कार सेवा निम्नलिखित में से किस जनपद में स्टार्ट हुई है। ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन को, जो सिंसियर कैंडिडेट नहीं है उसके लिए नहीं है, जो ध्यान से पढ़ेगा उसके लिए। पूर्वी उत्तर प्रदेश यानी कि ईस्ट उत्तर प्रदेश की, ठीक है। अब इनमें पहले ये देख लो कि भाई चारों ऑप्शन में ईस्ट में कौन है। इटावा ईस्ट में पड़ता है क्या? नहीं, इटावा ईस्ट में है कि नहीं, आप बताओ। उसके बाद में आप देखोगे महाराजगंज, जौनपुर, मिर्जापुर, इसमें जो ऑप्शन ईस्ट में नहीं है उसको तो पहले ही हटा दो। अब उसके बाद में इन्होंने जो क्वेश्चन में चीज़ पूछी है उसको थोड़ा सा इमेजिन करो, उसको थोड़ा सा विजुलाइज करो, विजुलाइजेशन करो। इसमें ये देखो कि भाई इन्होंने ये पूछा है कि उत्तर प्रदेश की पहली केबल कार, पहली चीज़ तो पहली केबल कार है, पहली चीज़ कोई भी होती है इंपॉर्टेंट है, पचासों बार बता चुका हूँ, तो ये पढ़ के जाते आराम से, ये सिंपली आप कर लेते। चलो ठीक है, नहीं पढ़ा, भूल गए या रिवाइज नहीं किया या मिस हो गया, तो पहली केबल कार सेवा है और कहाँ पे किस जनपद में स्टार्ट हुई है ये पूछा है। जनरली इस तरीके की चीज़ें जब कभी कोई बनाते हैं, जैसे कोई रोप वे बना रहे हैं या कोई अगर केबल कार बना रहे हैं, तो वो वहाँ पर बनाते हैं जहाँ पे या तो बहुत ज़्यादा रश है सिटी के अंदर, जैसे वाराणसी वाला कि बहुत ज़्यादा रश है तो उसके ऊपर से कोई चीज़ बना देंगे, जैसे पुल है यार, कोई हाईवे है, वो है, फ्लाईओवर है, क्यों बनाते हैं? उसका एक बहुत बड़ा पर्पस होता है कि नीचे जैसे क्रॉसिंग है या वहाँ पर अगर जाम बहुत लगता है किसी चौराहे पे, ऊपर से फ्लाईओवर बना दिया तो जो ऐसी लोग हैं जिनको आगे जाना है, जिनको बीच में रुकना उकना नहीं है, तो वो अपना ऊपर के ऊपर निकल जाएंगे, ठीक है। बहुत बेसिक चीज़ है, सब जानते हो। तो इसीलिए अब इसमें यहाँ पे दिमाग लगाना था कि भाई केबल कार सेवा है तो इटावा में बनाएंगे क्या, या महाराजगंज में बना सकते हैं? इटावा में कोई पहाड़ नहीं है, महाराजगंज में भी ऐसा कुछ नहीं है, जौनपुर में भी ऐसा कुछ नहीं है, एकदम प्लेन एरिया है। मिर्जापुर में थोड़ा थोड़ा आपका ये प्लेट्यू वाला एरिया और उधर साइड जैसे मिर्जापुर सोनभद्र है, चित्रकूट है जैसे, तो वहाँ पर जैसे चित्रकूट में है ये चीज़, तो वहाँ पर प्लेट्यू वाला एरिया है, पहाड़ी एरिया है, तो वहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं कि कोई मंदिर वंदिर है ऊपर, या कोई ऊपर तीर्थ स्थल है, कोई ऐसी लोकेशन है टूरिस्ट टाइप की, तो वहाँ पर उन्होंने ऐसी कोई केबल कार सेवा या ऐसा कुछ लगा दिया जहाँ से इंसान you know commute कर सके, आ जा सके, आवागमन हो सके। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। आपने देखा होगा एक डेवलप हो रहा है यहाँ पर चिनाब में, जम्मू कश्मीर में चिनाब पर भी एक चीज़ डेवलप हो रही है, वो शायद इंडिया की हाईएस्ट है या समथिंग है, एक बार देख लीजिएगा उसको। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप यहाँ पर डील कर सकते थे। इसके बाद में एक क्वेश्चन देखो, ये है 121 वाला, इसमें ध्यान से देखो, इसमें था कि अपने समय का चर्चित उपन्यास जीनी जीनी भीनी चद, चदरिया के लेखक कौन थे। अब इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें जो ऑप्शन है उनको ध्यान से देखो। एक में है काशीनाथ, एक में है नीरजा यादव, एक में है अब्दुल बिस्मिल्लाह, एक में है अजय मिश्रा। बहुत ही रैंडम सा तुक्का होता है ये इस तरीके के क्वेश्चन में, अगर आता है तो ठीक है, वरना छोड़ दो। लेकिन अगर ऑप्शन मानना ही मानना है तो उसमें इस तरीके का कर सकते हो कि तीन नाम एक तरीके के हैं और एक नाम अलग है। अब ये हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता है हर जगह, लेकिन कभी-कभी काम कर जाता है। तो जब भी कभी इस तरीके का रैंडम गैस ले ही रहे हो तो इस माइंडसेट के साथ लोगे तो चांसेस आर वेरी हाई, सौ में से अस्सी बार ये होगा कि आपका आंसर सही हो जाएगा। तीन नाम एक तरीके के हैं, काशीनाथ हो गया, नीरजा यादव हो गया, अजय मिश्र हो गया, एक नाम अलग है। तो ऐसे ही पूछ लेता है, जैसे एक में आपको दिया होगा इमरान फजल, एक में दिया होगा फ़खर जमा, एक में दिया होगा बाबर आजम, एक में दे देगा मोहम्मद ये आपका विराट कोहली। तो इस तरीके से कभी कभी चीज़ें काम करती हैं। अब इसके बाद में देखो ये वाला क्वेश्चन जो इसको ध्यान से देखो, जैसे क्रॉप साइकिल का क्वेश्चन है, फसल चक्र का। अब क्रॉप साइकिल या जो डिफरेंट डिफरेंट जो साइकिल होती है, जैसे कार्बन साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल है, फास्फोरस साइकिल है, थोड़ा बहुत भी अगर आपने एनवायरनमेंट पर रखा है या आपने अगर एनवायरनमेंट में ये गैसेस वाला जो सिस्टम होता है ना कि कैसे साइकिलिंग हो रही है, पानी कैसे बरस रहा है, फिर उसकी you know evaporation हो रहा है, गर्मी बहुत हो रही है, फिर बारिश हो रही है, देन वो ग्राउंड वाटर हो रहा है, फिर उससे फिर ह्यूमिडिटी हो रही है, इवेपोरेशन हो रहा है। तो साइकिल में अगर आप थोड़ा बहुत भी चीज़ें जानते हो तो एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। क्रॉप रोटेशन या क्रॉप साइकिल भी बहुत कोई नई चीज़ नहीं है, वो बेसिकली इसी तरीके की चीज़ें होती हैं। थोड़ा बहुत भी अगर आप एग्रीकल्चर के बारे में जानते हो, बेसिक फसलों वसलों के बारे में, तो आसानी से क्वेश्चन आप कर सकते थे। अब इसमें और किस तरह से आप देख सकते हो, देखो भाई इसमें इन्होंने पूछा है कि क्रॉप साइकिल के बारे में पूछा है कि कौन सी चीज़ सही है। अब पहला ऑप्शन था कि भाई गहरी जड़ों वाली फसलों के बाद में उसी तरह की फसलें उगानी चाहिए। भाई क्रॉप साइकिल की बात कर रहे हैं तो अगर मान लो एक कोई ऐसी फसल लगाई है जिसमें बहुत गहरी गहरी डीप रूट्स हैं, तो दूसरी ऐसी लगाएंगे जो उतनी गहरी रूट्स वाली नहीं होगी, उतनी उसकी गहरी रूट्स नहीं होंगी, छोटी रूट्स वाली लगाएंगे, ऐसा पौधा लगाएंगे जो ऐसी फसल लगाएंगे जिसमें बहुत ज़्यादा अंदर तक नहीं होता है। तो ये यही एक्चुअल में साइकिलिंग हुई ना, एक को ज़्यादा एक को कम। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन था वो कैसा था, फलीदार फसल के बाद में बिना फली वाली फसल लगानी चाहिए। ये एग्जैक्टली वही चीज़ है जो एक किसी साइकिल में होता है, जो एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई आपने एक बार कोई फली वाली जो जो लेगुमिनस फसल होती है, लेगुमिनस क्रॉप्स होती हैं, वो आपने लगाया और उसके बाद में आपको लेग्यूम वाली और उसके बाद में आपने फिर बिना लेग्यूम वाली लगा दी। तो ये जो स्टेटमेंट है ये वैलिड लगती है, थोड़ी सी सेंसिबल लग रही है, लॉजिकल लग रही है इस क्वेश्चन के हिसाब से, फसल चक्र के हिसाब से या with reference to crop rotation. तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन को डील कर सकते थे। अब इसके बाद में जो एक सौ छत्तीसवां क्वेश्चन है इसको ध्यान से देखो। शबरी संकल्प अभियान, ये पहली बात तो रिपीटेड क्वेश्चन था, पीवाईक्यू था, तो आपको पता होना चाहिए। अब अगर आपने नहीं भी पढ़ा है और आपको सिर्फ और सिर्फ रैंडम गेस करना है, तुक्का लगाना है, तो उसमें भी थोड़ा सा एक माइंडसेट रख सकते थे, ये चीज़ें भी वर्क करती हैं। अब जैसे शबरी संकल्प अभियान पूछा है, अब शबरी शबरी आप कहीं से भी किसी से भी बिलोंग करते हो, लेकिन आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा, ठीक है कि शबरी के बेर, शबरी के बेर, शबरी ने अपने झूठे बेर खिलाए थे या समथिंग समथिंग, थोड़ा बहुत आइडिया होता है। अब उसके हिसाब से आपको जो चार ऑप्शन देखने को मिले थे उसमें एक बार बिठाने का कोशिश करो, देखने की कोशिश करो कि ऑप्शंस किस टाइप के हैं। एक उसमें है कि महिलाओं का सशक्तिकरण, शबरी संकल्प अभियान महिलाओं का सशक्तिकरण हो सकता है, नहीं हो सकता है। देन जो लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं, यानी कि जो बीपीएल वाले हैं, उनकी हेल्प करना, शबरी संकल्प अभियान अच्छा हो सकता है, नहीं हो सकता है। देन स्वयं सहायता समूह यानी कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं उनके लिए कोई स्कीम है, शबरी संकल्प योजना नहीं हो सकता, कुछ खास मज़ा नहीं आया, लग नहीं रहा है। देन राष्ट्रीय पोषण अभियान, शबरी के झूठे बेर राष्ट्रीय पोषण अभियान, क्या पता कोई ऐसी चीज़ निकाली जा रही हो, कोई ऐसा न्यूट्रिशन का कोई एक ऐसा वीक मनाया जा रहा हो, मंथ मनाया जा रहा हो, या कोई ऐसा एक अभियान लॉन्च किया गया हो और उसमें नाम उन्होंने शबरी रख दिया हो, क्योंकि जिस तरह ने शबरी ने झूठे बेर भगवान के लिए you know चक चक के उन्होंने उनको वो कराया था, उनको भोग लगवाया था और खिलाए थे, उनके लिए वो किए थे, तो हो सकता है कोई ऐसी न्यूट्रिशन की चीज़ निकाली जा रही हो सरकार के द्वारा एंड उसमें उन्होंने नाम जो है वो शबरी वाला रख दिया हो। मतलब इस तरह से कुछ कुछ सोच सकते थे और तुक्का लगा सकते थे, भाई इंटेलिजेंट गैसिंग जो होती है कर सकते थे। तो इस तरह से भी आप यहाँ तक पहुँच सकते थे, वरना फिर तो वही आपको पढ़ा है तो ठीक है, वरना फिर छोड़ दो। अब इसके बाद में जो ये क्वेश्चन है एक सौ उनतालीस वाला, इसको ध्यान से देखो। इसमें चार ऑप्शन है, जलोढ़ जलोढ़ वाला है यानी कि एलुवियल सॉइल इसको बोलते हैं, ब्लैक सॉइल है यानी कि काली मिट्टी है, देन उसके बाद में रेड सॉइल है यानी कि जो लाल मिट्टी है, एंड देन उसके बाद में जो डिजर्ट वगैरह में जो आपकी सॉइल होती है मरुस्थलीय मिट्टी। अब इसमें जो मरुस्थलीय मिट्टी है वो सीधे सीधे आप पहले ऑप्शन में लगाओ कि मरुस्थलीय राजस्थान में ही होगा भाई, मरुस्थल उत्तर प्रदेश में तो होगा नहीं, महाराष्ट्र में तो होगा नहीं, आंध्र प्रदेश में तो होगा नहीं, तो मरुस्थलीय मिट्टी आप सबसे पहले डी का वन लगाओगे। जैसे ही आपने डी का वन यहाँ पे लगाया तो आपके दो ऑप्शन हट गए, आप दूसरे पे और चौथे पे आ गए। अब डी का वन लगाने के बाद में ये देखो कि भाई यूपी के अंदर कौन सी है, तो यूपी के अंदर आपको पता है कि एलुवियल है, उससे भी आप आंसर निकाल सकते हो। या फिर जो काली मिट्टी है वो महाराष्ट्र में बहुत पॉपुलर है, बहुत पॉपुलर, मतलब आपको पता होना चाहिए कि भाई कॉटन का जो प्रोडक्शन है वो गुजरात और महाराष्ट्र इन्हीं में बहुत ज़्यादा है। तो काली मिट्टी कॉटन और कॉटन महाराष्ट्र गुजरात, तो इस तरह से अगर आप गैस करते हो तो आराम से, मतलब आपने अगर यूपी का मालूम है तो भी आंसर आ जाएगा, अगर यूपी का नहीं मालूम है महाराष्ट्र का और मालूम है तो भी आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से भी आप इस क्वेश्चन को डील कर सकते थे। ये पेपर आपका फिनिश हो गया है। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा, रिस्पॉन्स अच्छा आएगा, तो मैं बाकी पेपर्स में भी इस तरह से बता दूंगा, जैसे कि RO ARO 2016 का बता दूंगा या जो और भी पेपर्स हैं उनका बता दूंगा। रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आएगा तो ऑब्वियसली फिर इतनी मेहनत करने कोई फ़ायदा नहीं है। दो हज़ार ऑलरेडी सैंतालीस अड़तालीस मिनट का वीडियो हो गया है। And I am really sorry because explain करना बहुत ज़रूरी था, वरना अगर पाँच पाँच दस दस मिनट की वीडियो बनाओ तो उसमें इस तरह की चीज़ें जो मैंने इसमें समझाई हैं ये समझाना बहुत ही मुश्किल होता है मेरे लिए पर्सनली, तो इसमें टाइम लग गया। मुझे नहीं पता कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगेगा, लेकिन उम्मीद यही है कि अच्छा लगेगा। बाकी आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, चाहें तो टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.